Hello everyone, I am Divya, D.Ed SCVI, Ashtavakra Institute of Rehabilitation. Welcome you all at my YouTube channel Divya Study Time. Friends, आज जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं वो वो है visual impairment, जिसको आम भाषा में दृष्टि बाधिता या दृष्टि दोष भी कहा जा सकता है। इसको विजन लॉस भी कह सकते हैं। वैसे तो ये बहुत ही वास्ट टॉपिक है, इसके बारे में हम जितना पढ़े उतना कम है, बट स्टिल आज हम जो टॉपिक पॉइंट्स इसमें कवर करेंगे वो है इसके causes, इसके types, इसके Levels और इसके प्रिवेंशंस एटसेट्रा। चलिए इसी के साथ हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं visual impairment होता क्या है। Visual impairment is a term expert use describe any kind of vision loss, whether it is someone who cannot see at all or someone who has partially vision loss. ये एक ऐसी टर्म है जिसको हम यूज कर सकते हैं ऐसे पर्सन को डिस्क्राइब करने के लिए, या तो वो बिल्कुल नहीं दे सकता, पूर्णतः दृष्टिबाधित है, या फिर वो पार्शली देख सकता है, यानी कि low vision उसको हम कह सकते हैं। दोनों ही कंडीशन में उसको visually impaired पर्सन कहा जाएगा। इसकी अगर हम कैटेगरी की बात करें तो इसकी दो categories होती हैं visual impairment की। एक, एक है blindness और दूसरी है low vision. Blindness and low vision दोनों ही visual impairment की कैटेगरी में आते हैं। Blindness की सब कैटेगरी होती है। Blindness का मतलब होता है पूर्णतः दृष्टिबाधित, जो कि सिर्फ लाइट परसेप्शन को देख सकता है, डिफरेंस कर सकता है। जो बच्चा अंधेरे और उजाले में वो पूर्णतः दृष्टिबाधित होता है, उसके अलावा उसको कुछ नहीं पता चलता। Blindness के दो पॉइंट्स होते हैं सब कैटेगरी, कॉन्जेनिटल blindness यानी कि जन्मजात दृष्टिबाधित, दूसरा होता है एडवेंटिशियस blindness यानी कि आकस्मिक दृष्टिबाधित। अगर हम बात करते हैं कॉन्जेनिटल blindness की, कॉन्जेनिटल blindness का मतलब होता है जो बच्चा जन्मजात दृष्टिबाधित हो या जन्म के पांच साल के अंदर दृष्टिबाधित हो जाए, किसी भी कारण से हो सकता है। और अगर हम बात करें एडवेंटिशियस blindness की, तो ये आकस्मिक दृष्टिबाधित होता है। इसका कोई भी जेनेटिक कारण हो सकता है, कोई एक्सीडेंट या कोई इंजरी भी हो सकती है। ये दो तरीके की blindness होती हैं। नेक्स्ट आता है low vision. Low vision बच्चों की ऐसी क्षमता होती है देखने की जिसमें कि उसको हम टोटली blindness तो नहीं कह सकते, बट वो as compare to general child उसको बहुत कम दिखाई देता है। उसकी जो देखने की तीक्ष्णता होती है वो कम हो जाती है और उसका जो क्षेत्र होता है देखने का वो भी कम हो जाता है।
अगर हम बात करते हैं इसकी Definition की, तो Definition फ्रेंड्स अलग-अलग एक्ट में अलग-अलग Definition दी हुई है। हम आज पीडब्ल्यूडी के अकॉर्डिंग इसकी Definition की बात करेंगे, यानी कि पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट 1995। इसके अकॉर्डिंग अगर हम blindness की Definition देखें, blindness refers to the condition where a person suffers from any of the following condition, namely, इनमें से अगर किसी भी कंडीशन से पर्सन, कोई भी पर्सन सफर कर रहा है तो वो blindness की कैटेगरी में आएगा। फर्स्ट, या तो उसमें टोटल एब्सेंस ऑफ साइट हो, या तो उसको पूर्णतः नहीं दिखता हो। Second, visual acuity not exceeding six by sixty और twenty by two hundred feet in the better eye even with the correction lenses. यानी कि visual एक्विटी, visual एक्विटी मैं आपको बता दूं, visual एक्विटी मतलब होता है देखने की दृष्टि तीक्ष्णता, यानी कि शार्पनेस ऑफ साइट, हम कितनी दूरी तक देख सकते हैं, हमारी दृष्टि की तीक्ष्णता कितनी है, वो होता है हमारा visual एक्विटी। और विजुअल फील्ड होता है हमारा देखने का दृष्टि क्षेत्र, कितने एंगल तक हम बिना सिर हिलाए अपनी आंखों को मूव करके कितने एंगल तक हम देख सकते हैं अपने दाएं बाएं, वो होते हैं हमारे विजुअल फील्ड या दृष्टि क्षेत्र, इसको हम कह सकते हैं। इस नॉर्मल पर्सन का visual एक्विटी सिक्स बाय सिक्स आंखों की होनी चाहिए और विजुअल फील्ड 180 डिग्री तक होता है। तो अगर कोई पर्सन सिक्स बाय सिक्सटी या ट्वेंटी बाय टू हंड्रेड से ज्यादा नहीं देख पा रहा है with the better eye in the all correcting lenses, यानी कि कित-, जितने भी हमारे आई में करेक्शन हो सकते हैं कोई भी लेंस यूज करके या कोई सर्जरी करके, उन सब करेक्शंस के बाद भी उसकी visual एक्विटी सिक्स बाय सिक्सटी और ट्वेंटी बाय टू हंड्रेड है, तो वो उससे ज्यादा नहीं हो पा रही है, तो वो इस कंडीशन में आता है। थर्ड है limitation of field of vision subtending angle of 20 degree और वर्स, यानी कि जो फील्ड विजन है उसका दृष्टि क्षेत्र जो है वो 20 डिग्री से तक है या उससे भी बेकार है, उससे भी कम है, तो वो इस कैटेगरी में आ सकता है। इन तीनों ही पॉइंट्स में से अगर वो कोई भी, अ, कंडीशन फुलफिल कर रहा है तो वो blindness की कैटेगरी में आता है। सेम ऐसे ही हम, अ, low vision की Definition पढ़ते हैं पीडब्ल्यूडी एक्ट के अकॉर्डिंग। इसमें भी कुछ ऐसे ही कंडीशन है। It is a condition in which a person suffers visual acuity between six by eighteen to six by sixty और twenty by two hundred to seventy by two hundred. Snellen, according to Snellen chart, in the better eye after the best possible correction.
अगर किसी पर्सन की visual acuity six by eighteen से लेकर सिक्स बाय सिक्सटी के बीच में है, क्योंकि सिक्स बाय सिक्सटी वाला तो ब्लाइंड की कैटेगरी में आता है, अगर उस सिक्स बाय एटीन से लेकर सिक्स बाय सिक्सटी तक है या फिर ट्वेंटी बाय टू हंड्रेड से लेकर सेवेंटी बाय टू हंड्रेड तक है with the in the better eye after all best possible correction, यानी कि सारे करेक्शंस के बाद अगर उसकी इतनी visual एक्विटी है according to Snellen, Snellen chart. Snellen chart, uh, friends होता है जो हम जब आई चेकअप करवाने जाते हैं, आपने देखा होगा जितने भी ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट होते हैं वो अपनी, अ, क्लिनिक में एक वो लगा के रखते हैं चार्ट, जिसपे कि एबीसीडी लिखी होती है, पहले सबसे बड़ा ए, उसके बाद उससे थोड़े छोटे लेटर्स, फिर उससे भी छोटे, फिर उससे भी छोटे, ऐसे वो लेटर लिखे होते हैं, उसको हम बोलते हैं स्नेलन चार्ट। ओके, उसके अकॉर्डिंग हम इसको मेजर करते हैं। तो अगर किसी भी पर्सन की visual acuity six by eighteen से लेकर सिक्स बाय सिक्सटी के बीच में है तो वो low vision की कैटेगरी में आता है। और अगर हम विजुअल फील्ड की बात करें तो उसकी cat-, अ, विजुअल फील्ड ट्वेंटी से लेकर थर्टी डिग्री तक अगर उसकी विजुअल फील्ड है तो भी वो low vision की कैटेगरी में ही आएगा। ओके, इसके बाद अगर हम बात करते हैं इसके Levels की, Levels ऑफ visual impairment, तो देखिए फर्स्ट आता है हमारा माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर। तीन Levels होते हैं visual impairment के। माइल्ड जो लेवल होता है उसमें किसी भी पर्सन की visual एक्विटी होगी जो सिक्स बाय एटीन के इक्वल होगी। कलर और ब्राइटनेस, अ, उसको कोई डिफिकल्टी नहीं होती, कोई भी शेप पहचानने में, कलर में कोई डिफिकल्टी नहीं होगी। वो थोड़े से लार्ज जो कैरेक्टर्स होंगे वो इजीली पढ़ सकते हैं, माइल्ड visual impairment. नेक्स्ट आता है मॉडरेट visual impairment. इसमें visual एक्विटी जो होगी सिक्स बाय एटीन हो सकती है, उससे भी मतलब कि सिक्स बाय एटीन तो माइल्ड में थी, उससे भी बेकार अगर है सिक्स बाय एटीन से लेकर या फिर ट्वेंटी बाय सेवेंटी से भी कम है तो वो मॉडरेट visual impairment की कैटेगरी में आएगा। वो सिर्फ वही कैरेक्टर रीड कर पाएगा जो कि बहुत लार्ज हैं साइज में और ब्रॉडर हैं, थोड़े चौड़े स्ट्रोक्स में लिखे हुए हैं। शेप्स को वो इजीली बता सकता है, कलर, ऑब्जेक्ट्स के कलर को भी पहचान लेगा और ब्राइटनेस और डार्कनेस में डिफरेंस इजीली कर लेता है, वो होता है मॉडरेट कैटेगरी में। अगर हम बात करते हैं सीवियर visual impairment, तो इसमें एक तो वो बिल्कुल कुछ नहीं देख पाता, वो उसका टोटल एब्सेंस ऑफ साइट होती है, क्योंकि उसकी जो होती है visual acuity six by sixty से भी बिल्कुल वर्स होती है।
और अगर हम बात करें डार्कनेस, सिर्फ उसको इतना ही दिखता है कि वो डार्कनेस और ब्राइटनेस में डिफरेंस बता देता है, कहाँ अंधेरा है कहाँ उजाला है, नथिंग एल्स, उसके अलावा वो कुछ नहीं बता पाता। ओके, अब हम बात करते हैं इसके identification of visual impairment child. हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं visual impairment चाइल्ड का पहचान, उसकी हम कैसे पहचान करें। तो फ्रेंड्स इसके लिए मैंने एक आपको एबीसी स्ट्रेटजी दी है, ये मैंने खुद से, अ, शॉर्ट ट्रिक जो है लर्न करने के लिए अपने आप से बनाई है। एबीसी स्ट्रेटजी, इसका मतलब क्या है, A for appearance, B for behaviour, C for complaints. यानी कि उसके अपीयरेंस, अपीयरेंस को देखकर, उसके लुक को देखकर हम पहचान सकते हैं। अपीयरेंस कैसे, कि उसकी आई या तो वो प-, बच्चा स्क्विंट हो उसकी आई में, भैंगापन जैसे कि कहते हैं, पुतली हमारी एक साइड हो या दोनों, अ, डाइवर्स डायरेक्शन में हो पुतली, या उसका आईबॉल जो है उस पर सूजन आई हुई है, वो कुछ अलग दिख रहा है, और उसको pupil, uh, the pupil of the eye are of the different size की प्यूपिल हैं, छोटे बड़े हैं। तो इन अपीयरेंस को देखकर हम पहचान सकते हैं कि मे बी ये चाइल्ड जो है visual impaired हो। अगर हम बात करते हैं बिहेवियर की, हम बिहेवियर को देखकर कैसे पहचान सकते हैं कि visual impaired चाइल्ड है, तो जो बच्चा होगा वो ब्लिंक, आईज को ब्लिंक करेगा फ्रीक्वेंटली, लगातार झपकाएगा अपनी आंखों को। कोई भी उसको ऑब्जेक्ट दोगे आप देखने के लिए तो वो आंखों को बहुत पास लाके देखेगा, अपनी आईज को बार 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 रब करेगा अगर, और अगर उसको रीडिंग करवा रहे हैं तो बहुत इनअटेंटिव होगा अपनी रीडिंग के दौरान। तो हम कह सकते हैं कि बच्चे को विजुअल प्रॉब्लम है, हम इस तरीके से उसकी पहचान कर सकते हैं। थर्ड आता है सी फॉर कंप्लेंट्स। अगर कोई बच्चा कंप्लेंट कर रहा है कि मुझे हेडेक हो रहा है, वो अपने पेरेंट्स से या टीचर से किसी भी से भी कंप्लेंट करता है कि सर में बहुत दर्द हो रहा है, या डिप्लोपिया की कंप्लेंट करता है कि मुझे डबल दिखाई देता है, मैं एक चीज देखता हूँ तो वो डबल डबल दिखाई दे रही है, ब्लर्ड विजन हो रहा है, धुंधला दिखाई दे रहा है, साफ नहीं दिखाई दे रहा, या आंखों से बहुत ज्यादा पानी आ रहा है, बच्चे इस तरीके की कंप्लेंट करते हैं बहुत बार, तो वो कंडीशन हो जाती है विजुअल, हो सकता है मे बी उस बच्चे को कोई भी विजन प्रॉब्लम हो, तो इस बात पे हमें ध्यान देना चाहिए। अब हम बात करते हैं इसके कॉजेज की, कि किन कारणों की वजह से ये होता है। कॉजेज फ्रेंड्स हम, अ, तीन, अ, categories में डिवाइड कर सकते हैं, that is natal, prenatal and postnatal. जैसे कि हमने एच आई अपना हियरिंग impairment वाली वीडियो में पढ़ा था, तीनों अलग-अलग होते हैं। नेटल यानी कि जन्म के समय, प्रीनेटल यानी कि जन्म से पूर्व, और पोस्टनेटल यानी कि जन्म के बाद। कुछ कॉजेज ऐसे होते हैं जन्म के समय हो जाते हैं, जैसे कि, अ, डिलीवरी के टाइम कोई भी इंजरी हो जाना, डॉक्टर से, डॉक्टर्स के हाथ से बच्चे का गिर जाना, या कोई भी ऐसा इंसिडेंट होना जिसपे ब्रेन इंजरी हो जाए बच्चे को, ये नेटल कॉजेज होते हैं जिससे कि Visual impairment बच्चा हो सकता है। प्री नेटल यानी कि जन्म से पहले, जिसमें कि सबसे बड़ा रोल मदर का होता है। मदर ने कोई, मदर को कोई इन्फेक्शन हो गया है, कोई भी इन्फेक्शियस डिजीज हो गई है, रूबेला मीजल्स नाम के वायरस से अगर मदर ग्रस्त हो गई है, अगर मदर का अल्कोहलिक और ड्रग्स वगैरह मदर ज़्यादा ले रही है तो उसका डायरेक्टली इफेक्ट बच्चों पे पड़ता है। कोई भी ऐसे कारण बन सकते हैं, एक्सरेज वगैरह का जो डायरेक्टली इफेक्ट होता है, जो अ, अगर रिपीटेडली एक्सरेज हो रहे हैं और उसका डायरेक्टली इफेक्ट हमारे माइंड पे पड़ता है, जिससे कि आईज पे डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता है। पोस्ट नेटल यानी कि जन्म के बाद कोई भी जेनेटिक प्रॉब्लम हो सकती है, कोई ऐसी इंजरी हो जाए, ब्रेन इंजरी, आई इंजरी, या कोई भी ऐसा एक्सीडेंट हो जाए तो पोस्ट नेटल कॉजेज भी हो सकते हैं। यही सब कॉजेज हमने आपको इसमें बताए हुए हैं। कोई ऐसी बीमारी जैसे कि ग्लूकोमा, रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा, ये सब जेनेटिक होती हैं, तो बच्चा पोस्टनेटल, ये सब कॉजेज पोस्टनेटल में आएंगे। इन बीमारियों की वजह से बच्चा visually impaired हो सकता है। ओके, ये सारे कॉजेज आप डीप में पढ़ सकते हैं। अब हम आते हैं चैलेंजेस के बारे में। चैलेंजेस बच्चों को, visually impaired पर्सन को क्या-क्या चैलेंजेस आते हैं। एक तो उसकी अपॉर्चुनिटी, उसको इंफॉर्मेशन एक्वायर करने की अपॉर्चुनिटी बहुत कम मिल पाती है, क्योंकि वो बच्चा देख नहीं सकता तो वो इंफॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा गैदर नहीं कर सकता। अगर हम बात करें लर्निंग डिफिकल्टीज की, उसको लर्निंग में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टीज आती है, वो बहुत धीरे-धीरे रीड करता है as compare to the general child. उसकी जो जनरल education की जो उसकी नीड्स होती हैं वो उन, वो फुलफिल नहीं हो पाती हैं। सोशल डिफिकल्टीज बहुत होती हैं, जैसे कि बच्चा किसी से बात कर रहा है तो उसको वो इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा पाता कि वो पर्सन फ्रंट में है, राइट में है, लेफ्ट में है। थोड़ा बहुत अंदाज़ा लग जाता है कि आवाज़ कहाँ से आ रही है, बट प्रॉपर आप उस पर्सन को देख के वो बच्चा बात नहीं कर पाएगा जहाँ पर वो पर्सन खड़ा होकर आपसे बात कर रहा है। उसमें आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। नॉन वर्बल क्यूज, क्लूज होते हैं, जैसे कुछ इशारा करना या हेलो करना, वो सब बच्चा नहीं समझ पाएगा visually impaired children. Inability to जज डिस्टेंस को वो नहीं पता कर पाता कि जो हमसे बात कर रहा है वो कितनी दूर खड़ा है और कितनी पास खड़ा है। इसकी वजह से सोशलाइजेशन में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं। और इसी के साथ साथ education में भी बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं, जैसे कि बच्चे को ब्रेल सीखनी पड़ती है। वैसे तो बहुत सारे इस टाइम टेक्नोलॉजी डेवलप कर रही है और visually impaired बच्चों के लिए बहुत सारे फैसिलिटीज़ आ चुके हैं, टॉकिंग सेफ सॉफ्टवेयर्स आ चुके हैं, बहुत सारे आप कह सकते हैं असिस्टिव डिवाइसेस आ चुके हैं, लेकिन स्टिल इन बच्चों को प्रॉब्लम आती है। इन चीज़ों के बारे में भी हम आपसे आगे बात करेंगे।
अभी बात करते हैं इसकी एपिडेमियोलॉजी की बात करते हैं। अगर हम एज के अकॉर्डिंग देखते हैं, more than 82% of all peoples who are blind are 50 years of age और and older, 1.4 million blind children below age of 15। यानी कि या तो बहुत ज़्यादा बच्चे, जो लोग हैं 50 की एज को पार कर चुके हैं वो बहुत ज़्यादा ब्लाइंड होते हैं, या फिर जो 15 की एज से कम जो बच्चे हैं उनके ज़्यादा चांसेस होते हैं ब्लाइंड होने के। ये हमने बात करी बाय एज। अगर हम बात करें बाय जेंडर तो फ्रेंड्स फीमेल्स में बहुत ज़्यादा देखा जाता है चांसेस, हायर रिस्क होता है visually impaired होने के। और बाय ज्योग्राफिकली हम देखें तो 90% जो वर्ल्ड में जो visual impaired है वो कहाँ पे रहते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज में रहते हैं। अब हम बात करते हैं इसकी prevention की। जो जेनेटिक causes होते हैं उनकी तो कोई prevention हो नहीं सकती, वो तो हम सभी को पता है। कोई ऐसी बीमारी है, कोई डिजीज है, cataract, glaucoma, glaucoma, retinitis pigmentosa या आप कह लो xerophthalmia, retinal detachment, optic atrophy, ये सब blindness का कॉज होती हैं। इनकी कोई भी prevention नहीं हो सकती। बस आप ये कर सकते हैं कि जो उनकी दृष्टि बची हुई है आप उसको सेव कर सकते हैं। बाकी जो जनरल पर्सन है वो कैसे अपनी दृष्टि को प्रिवेंट कर सकता है, रेगुलर आई एग्जामिनेशन करवाकर, या फिर जो कोई, it is very important to drivers and people who sight, eye sight may be affected by their occupation such as those who are computer monitor to have regular eye examination. जो बहुत ज़्यादा कंप्यूटर्स का, लैपटॉप्स का यूज़ करते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा अपनी आईज का एग्जामिनेशन करवाना चाहिए। कुछ ऑक्यूपेशन होते हैं जिनका बहुत बारीक काम होता है तो उनको अपनी आईज पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। कुछ बच्चे जो होते हैं वो बहुत लापरवाही करते हैं, सारा दिन फ़ोन में लगे हुए हैं और अपनी आईज को चेकअप नहीं करवाते हैं, तो उसका खास ध्यान रखना चाहिए। Thanks for watching guys, hope it will helpful for you. Okay guys, इससे एक बात मैं ज़रूर बोलना चाहूँगी, अगर आपको इसके प्रॉपर नोट्स चाहिए या पीपीटी चाहिए तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इसका लिंक गिवन है, आप उस पर क्लिक करके इजीली पीपीटी डाउनलोड कर सकते हैं, नो इश्यू। इसके बाद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। Thank you very much. इसी तरह हमारे साथ बने रहिए और पाते रहिए अच्छी से अच्छी वीडियोस। Thank you.